Galaxy S25 Ultra Samsung के अगले अल्टीमेट फ्लैगशिप के बारे में हम अब तक क्या जानते हैं? डिजाइन और डिस्प्ले। सैमसंग गैलेक्सी S25 Ultra 2025 के सबसे पतले फ्लैगशिप स्मार्टफोन में से एक होने के लिए आकार ले रहा है, जिसका माप एक सौ बासठ दशमलव आठ एक्स सतहत्तर दशमलव छह एक्स आठ दशमलव दो मिमी है। वजन के मामले में यह पिक्सल 9 प्रो एक्सएल से हल्का बताया जा रहा है, जिसका वजन 221 ग्राम है। तो संभावना है कि इसका वजन 210 से 220 ग्राम के बीच हो सकता है। एट द रेट यूनिवर्साइज और एट द रेट ऑनलीक्स द्वारा लीक किए गए इसके डिजाइन में बेहतर आराम के लिए एक फ्लैट कांच से ढके आगे और पीछे टाइटेनियम पक्ष और घुमावदार कोने हैं। हालांकि उपस्थिति के मामले में डिवाइस गैलेक्सी S24 Ultra से काफी अलग नहीं दिखेगा। डिवाइस में 6.86 इंच का फ्लैट एमोलेड डिस्प्ले होने की उम्मीद है, जो अपने पूर्ववर्ती की तुलना में पतले बेजल्स के साथ होगा, जो इसके स्लीक लुक को बढ़ाता है। स्क्रीन 2 के रिजॉल्यूशन और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करने की संभावना है। गोरिल्ला ग्लास सुरक्षा और बेहतर धूल और पानी के प्रतिरोध के साथ गैलेक्सी S25 Ultra एक टिकाऊ और प्रीमियम बिल्ड का वादा करता है, जो इसे सैमसंग के लाइनअप में एक स्टैंडआउट बनाता है। प्रदर्शन। सैमसंग के गैलेक्सी S25 Ultra को गैलेक्सी के लिए कस्टम डिज़ाइन किए गए स्नैपड्रैगन 8 जेन 4 द्वारा संचालित किए जाने की उम्मीद है। उक्त चिप और कुछ नहीं बल्कि स्नैपड्रैगन 8 जेन 4 का ओवरक्लॉक किया हुआ संस्करण है। जबकि डिवाइस की रैम और स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन के बारे में कोई ठोस लीक नहीं है, ऐसा प्रतीत होता है कि डिवाइस 12 जीबी तक L P D D R पाँच एक्स रैम और एस एक अल्ट्रा की तरह चार डॉट शून्य टी बी तक यू एफ एस चौबीस स्टोरेज के साथ उपलब्ध होगा। रिपोर्ट बताती है कि बैटरी के आकार या चार्जिंग क्षमताओं में कोई बदलाव नहीं होगा। तो पिछली पीढ़ी के अल्ट्रा मॉडल की तरह S25 Ultra में 45 डब्ल्यू फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ पाँच शून्य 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 एम ए एच की बैटरी होगी। बेशक डिवाइस में वायरलेस चार्जिंग और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग के लिए भी सपोर्ट होगा। कैमरा सिस्टम। वर्तमान में गैलेक्सी S25 Ultra के फ्रंट कैमरे के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है, यह सुझाव देते हुए कि यह अपने पूर्ववर्ती से 12 मेगापिक्सेल कैमरा बनाए रख सकता है। अटकलें बताती हैं कि डिवाइस को S24 Ultra से प्राथमिक और पेरिस्कोप टेलीफोटो कैमरे विरासत में मिल सकते हैं।
इसलिए इसके रियर कैमरा सेटअप में 5x ऑप्टिकल जूम के साथ 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो कैमरा होने की उम्मीद है। दोनों कैमरे ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन को सपोर्ट करेंगे। सॉफ्टवेयर और अन्य विशेषताएँ। सैमसंग आमतौर पर अपने नवीनतम फ्लैगशिप स्मार्टफोन के साथ वन यूआई के अपने नए संस्करणों को पेश करता है। इसलिए S25 श्रृंखला के वन यूआई सात आधारित एंड्रॉयड 15 के साथ शिप होने की उम्मीद है। नए वन यूआई संस्करण में नए एनिमेशन, नए सिस्टम आइकन, नए बैकग्राउंड इंटरफेस, बड़े फोल्डर्स के लिए समर्थन, नए गैलेक्सी एआई फीचर्स और बहुत कुछ लाने की उम्मीद है। उम्मीद है गैलेक्सी S24 लाइनअप की तरह S25 श्रृंखला को सात साल तक का ओएस अपग्रेड और सात साल का सुरक्षा अपडेट प्राप्त हो सकता है। इसकी अल्ट्रा ब्रांडिंग को देखते हुए हम उम्मीद करते हैं कि गैलेक्सी S25 Ultra में एस पेन सपोर्ट शामिल होगा। हालाँकि इस बात पर कोई स्पष्टता नहीं है कि स्टाइलस कोई नई सुविधाएँ प्रदान करेगा या नहीं। डिवाइस का चीनी संस्करण उपग्रह कनेक्टिविटी का समर्थन करेगा। यह अत्यधिक संभावना है कि वैश्विक संस्करण उपग्रह कनेक्टिविटी का भी समर्थन करेगा। सैमसंग गैलेक्सी S25 नोट अफवाहें। गैलेक्सी S25 लाइनअप में गैलेक्सी S25, Galaxy S25 plus और गैलेक्सी S25 Ultra जैसे तीन डिवाइस शामिल होने की उम्मीद है। हालाँकि कुछ रिपोर्टों में S25 प्लस का नाम बदलकर गैलेक्सी S25 प्रो करने का सुझाव दिया गया है। इसके विपरीत S25 Ultra का नाम बदलकर गैलेक्सी S25 नोट करने की संभावना है। Samsung Galaxy S25 Ultra launch की समय सीमा। सैमसंग ने जनवरी 24 में गैलेक्सी S 2024 सीरीज का अनावरण किया। इसलिए अटकलें बताती हैं कि गैलेक्सी S25 लाइनअप जनवरी 2025 में शुरू हो सकता है। फिलहाल S25 सीरीज की कीमत के बारे में कोई जानकारी नहीं है। अंतिम विचार। सैमसंग गैलेक्सी S25 Ultra 2025 के लिए एक बहुप्रतीक्षित फ्लैगशिप के रूप में आकार ले रहा है। अपने चिकना, हल्के निर्माण गैलेक्सी प्रोसेसर के लिए शक्तिशाली स्नैपड्रैगन 8 जेन 4 और प्रभावशाली कैमरा अपग्रेड के साथ इसका उद्देश्य स्मार्टफोन उद्योग में एक नया मानक स्थापित करना है। 50 मेगापिक्सल के अल्ट्रावाइड कैमरा और उन्नत वीडियो क्षमताओं का समावेश कैमरा उत्कृष्टता के लिए सैमसंग की प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
इसके अलावा एंड्रॉयड 15 पर आधारित वन यूआई सात की अपेक्षित शुरुआत एक सहज और सुविधा संपन्न उपयोगकर्ता अनुभव सुनिश्चित करती है।